नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant सरकार गाजर मूली नहीं जो उखाड़ फेंकेंगे झामुमो। झामुमो ने बाबूलाल मरांडी पर निशाना साधा है। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि Hemant सरकार कोई गाजर मूली नहीं है जिसे बाबूलाल और राज्यपाल उखाड़ फेंकेंगे। उन्होंने कहा है कि बाबूलाल मरांडी को अपनी संकल्प यात्रा का नकारात्मक परिणाम देख बेचैनी हो गई है। यही वजह है कि उन्होंने राज्य में राष्ट्रपति शासन की मांग राज्यपाल से कर दी है। उनके कार्यक्रम में न जनता आ रही है, न उनकी पार्टी के नेता। बाबूलाल मरांडी भाजपा में अकेले पड़ चुके हैं। उन्होंने कहा है कि देश की सारी केंद्रीय एजेंसियां Hemant सरकार को अस्थिर करने के काम में लगा दी गई है। राज्य के विकास को प्रभावित कर Hemant सरकार के खिलाफ नैरेटिव सेट करने का षड्यंत्र रच रहा है। वहीं राज्यपाल पर निशाना साधते हुए कहा है कि वह इसलिए ही यहां बैठे हैं कि उनसे राष्ट्रपति शासन की मांग की जाए। डीजीपी ने लिया दुर्गा पूजा की सुरक्षा तैयारियों का जायजा। राज्य के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने बुधवार को सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों, रेंज डीआईजी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर प्रदेश की आगामी पर्व त्योहारों को लेकर विधि व्यवस्था पर आवश्यक दिशा निर्देश दिया। बैठक के दौरान राज्य की विधि व्यवस्था पर मंथन किया गया और सभी जिलों को अलर्ट रहने का आदेश दिया। सभी पुलिस अधीक्षकों को निर्देश दिया गया है कि वे अपने अपने जिलों में संवेदनशील क्षेत्रों पर नजर रखें और चौकसी बढ़ाएं। बैठक के बाद राज्य के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने बताया कि Jharkhand के सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को आवश्यक निर्देश जारी किया गया। सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को यह निर्देश दिया गया है कि वह विधि व्यवस्था के दृष्टिकोण से विशेष रूप से अपने अपने जिलों में निगरानी रखने का काम करेंगे ताकि किसी भी तरह की अप्रिय घटना नहीं घटे। टेट पास पारा शिक्षकों ने वित्त मंत्री आवास का किया घेराव। वेतनमान की मांग कर रहे टेट पास पारा शिक्षकों ने बुधवार को बरियातू में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के आवास का घेराव किया। न्याय मार्च करते हुए टेट पास पारा शिक्षक वित्त मंत्री के आवास पर इस उम्मीद से पहुंचे थे कि मंत्री उनकी वेतनमान की मांग को पूरा करने में उदारता दिखाएंगे, लेकिन उनकी उम्मीदों पर तब पानी फिर गया जब उन्हें पता चला कि मंत्री घर पर नहीं है। उदास मन से चिलचिलाती धूप में पैदल मार्च करते हुए टेट पास पारा शिक्षकों ने हिम्मत नहीं हारी और पूर्व घोषित कार्यक्रम के अनुसार वे मंत्री के आवास के सामने धरना पर बैठ गए। विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व लोहरदगा जिला अध्यक्ष सुनीता साहू कर रही थी।
लाउडस्पीकर बजाकर हंगामा करने वालों की अब खैर नहीं। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने ध्वनि प्रदूषण पर रोक के लिए सरकार को सख्ती से कार्रवाई करने का निर्देश दिया। अदालत ने रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक बैंड बाजा और लाउडस्पीकर के इस्तेमाल पर पूरी तरह से रोक लगा दी है। हाई कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि त्यौहार पर ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण नियमावली के तहत रात 10 बजे से 12 बजे तक इसमें छूट दी जा सकती है। रात 12 बजे के बाद उसके इस्तेमाल पर रोक रहेगी। अदालत ने अस्पतालों और नर्सिंग होम के 100 मीटर के दायरे को साइलेंस जोन घोषित करने का भी निर्देश दिया है। अदालत ने कहा है कि सार्वजनिक स्थानों पर बजने वाले ध्वनि विस्तारक यंत्र 10 डेसिमल से अधिक नहीं होना चाहिए। निजी स्थानों के लिए यह सीमा 5 डेसिमल ही रहेगी। अदालत ने राज्य के सभी उपायुक्तों को इस संबंध में निर्देश और संबंधित अधिकारियों का मोबाइल नंबर जारी करने का निर्देश दिया है, जिस पर पीड़ित लोग शिकायत कर सके। सीएम लीज आवंटन मामले में प्रार्थी के आरोपों पर सरकार से मांगा जवाब। Cm Hemant की लीज आवंटित करने की जांच की मांग को लेकर दाखिल याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने सुनवाई के बाद प्रार्थी की ओर से लगाए गए आरोपों के संबंध में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। मामले में अगली सुनवाई उनतीस नवंबर को होगी। इस संबंध में आरटीआई एक्टिविस्ट सह अधिवक्ता सुनील कुमार महतो ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। सरकार की ओर से पक्ष रखते हुए वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा है कि ऐसे ही एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हो चुकी है। इस याचिका में भी Cm Hemant सोरेन के खनन पट्टा आवंटित करने का मुद्दा उठाया गया है। Jharkhand में नौ सौ चौवन नक्सलियों के खिलाफ अभियोजन स्वीकृति की अनुशंसा नहीं। मुख्यमंत्री के निर्देश पर पुराने लंबित मामलों के निष्पादन के लिए पुलिस मुख्यालय के स्तर पर बनी कमेटी लगातार समीक्षा कर रही है। समीक्षा में यह बात सामने आई है कि नक्सली और उग्रवादियों से जुड़े एक सौ अंठावन केस में से कुल नौ सौ चौवन नक्सलियों व उग्रवादियों की संलिप्तता सामने आई है, लेकिन 30 सितंबर 2023 तक गृह विभाग ने नौ सौ चौवन नक्सलियों और उग्रवादियों के खिलाफ अभियोजन स्वीकृति के लिए राज्य सरकार से अनुशंसा नहीं की है। इस वजह से आरोपियों के खिलाफ आगे की कार्रवाई नहीं हो पा रही। माओवादी से जुड़े कुल 109 केस में छह सौ पंचानवे नक्सली आरोपित हैं। इनमें 442 नक्सली ऐसे हैं जिनकी संलिप्तता ज़्यादातर मामलों में है। हर एकलव्य विद्यालय को जीर्णोद्धार के लिए पाँच करोड़। अनुसूचित जाति के बच्चों को गुणवत्ता युक्त शिक्षा देने के लिए केंद्र सरकार ने देश भर में वर्ष 2026 तक 740 नए एकलव्य विद्यालय खोलने की योजना बनाई है। Jharkhand में नवासी नए एकलव्य विद्यालयों को खोलने का लक्ष्य होगा। वहीं उड़ीसा में 106 स्कूल खोलने का लक्ष्य है। उड़ीसा के बाद Jharkhand दूसरा स्कूल होगा जहां एसटी बच्चों के लिए सबसे अधिक आवासीय विद्यालय होंगे।
वहीं छत्तीसगढ़ में चौहत्तर और मध्य प्रदेश में सत्तर स्कूल खोले जाएंगे। वर्तमान में छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक सत्तर एकलव्य विद्यालय संचालित हैं। वहीं केंद्र सरकार ने पुराने स्कूल भवनों के जीर्णोद्धार के लिए हर स्कूल को पाँच करोड़ रुपए देने की योजना बनाई है। देश भर के 211 स्कूलों को नवीकरण के लिए राशि भेजी जाएगी। इस योजना के तहत Jharkhand के सात स्कूलों को भी राशि उपलब्ध होगी। ईडी के समन के खिलाफ रीट याचिका पर 13 अक्टूबर को होगी अगली सुनवाई। ईडी के समन के खिलाफ Cm Hemant सोरेन की क्रिमिनल रीट याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में 11 अक्टूबर बुधवार को सुनवाई हुई। सीएम की ओर से Jharkhand हाईकोर्ट के वरीय अधिवक्ता पी चिदम्बरम और अधिवक्ता पीयूष चित्रेश ने पक्ष रखा। ईडी की ओर से assistant solicitor general of India SV Raju पक्ष रखा। इस दौरान सीएम के वकील ने मुख्यमंत्री का पक्ष रखते हुए कहा है कि हेमंत सोरेन के ऊपर न तो कोई आपराधिक मामला है और न ही कोई प्राथमिकी दर्ज है। ऐसे में हेमंत सोरेन को दिए जा रहे समन में स्पष्टता नहीं है। आखिर उन्हें आरोपी के रूप में बुलाया जा रहा है या गवाह के रूप में, यह स्पष्ट नहीं है। अब इस मामले में अगली सुनवाई तेरह अक्टूबर को होगी। लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारी शुरू। Jharkhand में लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारी शुरू हो गई है। राजधानी Ranchi में बुधवार को राज्य स्तरीय ईआरओ प्रशिक्षण शुरू हो गया। राजधानी Ranchi में मंत्रिमंडल विभाग की ओर से राज्य के कई विधानसभा क्षेत्रों के निर्वाचक निबंधन पदाधिकारियों को प्रशिक्षण दिया गया। शेष पदाधिकारियों को 14 अक्टूबर को प्रशिक्षित किया जाएगा। इस अवसर पर Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों से आए ईआरओ को आगामी लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों के क्रम में विभिन्न पहलुओं जैसे जिला चुनाव प्रबंधन योजना, स्वीप आदि के बारे में विस्तार से प्रशिक्षण दिया। जल जीवन मिशन के दफ्तर पर हमला मामले में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। राजधानी में जल जीवन मिशन के कार्यालय पर हमला के मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुख्य आरोपी समेत आठ लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। इन आठ लोगों में से तीन को निरुद्ध किया गया क्योंकि तीनों नाबालिग थे। मामले के मुख्य आरोपी अंकित सिंह को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अंकित सिंह पहले उग्रवादी संगठन पीएलएफआई से भी जुड़ा रहा है। बता दें, आठ अक्टूबर को लापुंग थाना क्षेत्र में जल जीवन मिशन के तहत जल मीनार बना रही कंपनी के मजदूरों पर उग्रवादियों ने हमला कर दिया था और कार्यालय में आगजनी की वारदात को अंजाम दिया था। धन्यवाद।